मंगलबार का दिन हनुमान जी का दिन माना जाता है वहीं बहुत से लोग मंगलबार का वृत कर पूजा पार्ट भी करते हैं वहीं जो अतिस कनुजार मंगलबार के दिन बिसेश पूजा करने से हनुमान जी अपने भक्तों पर असीम किरपा बरसाते हैं साथी मंगलबार के दिन हनुमां जी की पूझा करने से सारी बाधाओं से मुक्ती भी मिलती है लेकिन आज हम हनुमां जी के कुछ खास उपाई बताने जा रहे हैं जिनको करने से आप पर हनुमां जी की विसेश किरपा बनी रहेगी वहीं आप ये उपाये साल में एक बार कर सकते हैं जिए आये जाते हैं उपायों के बारे में मंगलबार के दिन हरुमाण जी की मुट्टी के आगे सुदगी की रोटी बनाकर उसका भोग लगाएं ऐसा करने से आपके सारे कश्ट आसानी से दूरोंगे साथ ही हनुमान चालीसा का पार्ट भी करें ऐसा करने से आपके उपर सदेव बजरंग बली के किरपाप बनी रहेगी मुई बात करते हैं दूसरा उपाए हरुमान जी को बेसन के बने लड़ू बहुत ही जादा पसंद होते हैं इसलिए आपको नुमान जी को परसंद करने के लिए हर मंगलबार के दिन बेसन के लड़ू या फिर बूंदी का भोग लगाना चाहिए वहीं अगर आप बेसन के लड़ू खुद बनाकर भोग लगाते हैं तो ऐसा करने से आपको जल्द सारी परिशानियों से निजात मिलता है और साल में कम से कम एक बार 50 किलो का भोग लगाकर लोगों में पाटना चाहिए यह ऐसा करने से आप पर सदेव बजरंग बली के असीम किरपाब बरसती है नेक्टन ने स्पीच्वल की स्पोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और बेपोटर, पीचियो एडिटर, कैमरामैन या स्कृप राइडर तो हम इस संपर्ष को